Exercise start करने से पहले warm up किस तरह करना चाहिए, ये टॉपिक के ऊपर हम वीडियो बना चुके हैं कुछ दिन पहले ही। बट एक दो लोगों का रिक्वेस्ट आया था कि warm up किस तरह करना चाहिए ये तो हमें पता चला है, बट warm up क्यों करना है, उसके बेनिफिट्स क्या है, इसके ऊपर भी एक वीडियो बना लीजिए। तो आज मैं warm up and cool down ये दोनों चीज़ें क्यों करनी चाहिए एंड किस तरह करनी चाहिए, कब करनी चाहिए, और इनका उपयोग weight training and cardio training ये दोनों एक्टिविटीज़ में हम किस तरह करेंगे, इसके बारे में डिटेल्स में बात करूंगा। सो गाइज, मेरा नाम है प्रमोद और आप देख रहे हो Esaa fitness academy. पहले हम बात करेंगे warm up के बारे में। Warm up करना बहुत ज़रूरी है, उसके कई सारे बेनिफिट्स मिलते हैं हमें exercise करते समय। पहला बेनिफिट आपको ये मिलेगा warm up का कि आपका जो कंप्लीट बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन है वो इम्प्रूव हो जाएगा या फिर फास्ट हो जाएगा, या फिर उस पर्टिकुलर बॉडी पार्ट का ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव हो जाएगा। दूसरा बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आपके बॉडी का एंड आपके मसल्स का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, इम्प्रूव हो जाएगा। और इसकी वजह से आपको क्या बेनिफिट मिलेगा कि जब आप मूवमेंट करते हो exercise में या फिर वेट ट्रेनिंग में स्पेशली, तो कॉन्सेंट्रिक में एंड इसेंट्रिक में आपके जो मसल्स है वो उनके मैक्सिमम रेंज ऑफ मोशन तक मूवमेंट करते हैं। तो अगर ये मूवमेंट प्रॉपरली होना है तो उस पर्टिकुलर मसल का जो टेम्परेचर है वो हाई होना चाहिए, तभी उस मसल की एक्सटेंसिबिलिटी एंड इलास्टिसिटी मेंटेन हो जाएगी। तो इसके लिए हमें उस मसल का या फिर आपके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाना ज़रूरी है और इसके लिए हमें warm up करना पड़ता है ताकि बॉडी का टेम्परेचर बढ़े, मसल का टेम्परेचर बढ़े। थर्ड बेनिफिट ये है कि आपके जॉइंट के बीच में जो साइनोवियल फ्लूइड है, जो फ्रिक्शंस को अवॉइड करता है, दो हड्डी को घिसने से बचाता है या फिर दो हड्डी के फ्रिक्शंस को प्रोटेक्ट करता है, वो साइनोवियल फ्लूइड रेस्टिंग पीरियड में जब हम रहते हैं तब वो थोड़ा सा स्टीफ हो जाता है। और जब हम warm up करते हैं exercise के पहले तो वो जो साइनोवियल फ्लूइड है वो धीरे धीरे लूज होता है और वो मूवमेंट करने के लिए प्रॉपर रेडी हो जाता है, तभी आपके जॉइंट्स में प्रॉपर मूवमेंट होने लगती है। क्योंकि जब आप वेट ट्रेनिंग करते हो या फिर exercise करते हो तो आपके जॉइंट्स में मैक्सिमम, जैसे अभी मैंने बोला कि रेंज में मूवमेंट होती है, तो वो मूवमेंट प्रॉपर करने के लिए या फिर कंप्लीट करने के लिए साइनोवियल फ्लूइड का भी बहुत बड़ा रोल होता है और वो मूवमेंट के दौरान वो साइनोवियल फ्लूइड लूज़ होना ज़रूरी है। तो जब हम warm up करते हैं तो वो साइनोवियल फ्लूइड लूज़ हो जाता है और हम प्रॉपरली मूवमेंट करने लगते हैं। फोर्थ बेनिफिट है कि जब हम warm up करते हैं तो हमारा ब्रेन अलर्ट हो जाता है, हमारा ब्रेन या फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम CNS alert हो जाता है और वो रेडी हो जाता है मूवमेंट करने के लिए। और ये सारी चीज़ों से होता क्या है, आप इंजरी फ्री रहते हो।
क्योंकि अगर आपने बॉडी रिलैक्स पोजीशन में है और डायरेक्ट आपने वेट ट्रेनिंग चालू किया या फिर आपने डायरेक्ट exercise चालू किया तो वहाँ पे इंजरी के चांसेस बढ़ सकते हैं। मसल इंजरी हो सकती है, लिगामेंट इंजरी हो सकती है, टेंडन इंजरी हो सकती है, जॉइंट इंजरी हो सकती है। तो ये सारे इंजरी से अगर आपको बचना है तो आपको करना पड़ेगा warm up. ओके, अब warm up कब करोगे? आपको करना है warm up exercise start करने से पहले। ओके, अब हम देखते हैं कि वेट ट्रेनिंग में एंड कार्डियो ट्रेनिंग में किस तरह warm up करना है। सो, अगर पहले वेट ट्रेनिंग की बात करें तो वेट ट्रेनिंग में आपको करना पड़ेगा मोबिलिटी ड्रिल्स या फिर डायनामिक स्ट्रेचेस, जिसके ऊपर मैंने कंप्लीटली डिटेल्स में बात किया है पीछे वीडियो में। अगर आपको ये देखना है कि क्या करना है warm up, किस तरह करना है warm up, तो जाके चैनल में देख लो, वहाँ पे मैंने मोबिलिटी ड्रिल्स के ऊपर दो वीडियोस बना चुका हूँ। उसके बाद अगर कार्डियो में बात करें तो कार्डियो में आपको मोबिलिटी ड्रिल्स नहीं करोगे तो भी चलेगा, क्योंकि कार्डियो ट्रेनिंग में उतने मूवमेंट्स नहीं होते बॉडी में जितने वेट ट्रेनिंग में होते हैं। ओके, तो कार्डियो में क्या करना है, जो एक्टिविटीज़ आप करोगे उसी का warm up होना चाहिए। जैसे कि आप ट्रेडमिल करने जा रहे हो तो ट्रेडमिल पे चढ़ के आप डायरेक्ट दस के स्पीड से या फिर बारह के स्पीड से आप डायरेक्ट रनिंग करने नहीं लगोगे। तो वहाँ पे आप क्या कर, आपको क्या करना है कि आप तीन चार से चालू करोगे, फिर पाँच छः सात आठ, जैसे धीरे धीरे आप क्या करोगे स्पीड को बढ़ाते जाओगे। या फिर आपको ट्रेडमिल पे रनिंग करना है तो आप डायरेक्ट रनिंग स्टार्ट नहीं करते हो ना, आप पहले वॉकिंग करते हो, फिर ब्रिस्क वॉकिंग करते हो, फिर जॉगिंग करते हो, फिर रनिंग करते हो। तो ये आपने लो इंटेंसिटी से धीरे धीरे आपने क्या किया, आपकी इंटेंसिटी बढ़ा दी और आप रनिंग करने लगे। इसी पीरियड में आपकी बॉडी वार्म हो जाएगी, आपकी बॉडी रेडी हो जाएगी उस एक्टिविटी को करने के लिए। तो कार्डियो में आपको समझ में आया किस तरह करना है कि जो एक्टिविटी करोगे उसका मिनिमम इंटेंसिटी से आपको स्टार्ट करना है और वो जाके धीरे धीरे आपको स्पीड या फिर उसकी इंटेंसिटी बढ़ानी है। अगर आप कार्डियो में मोबिलिटी ड्रिल्स करते भी हो तो कोई नुकसान नहीं, आपको बेनिफिट ही होगा, बट नहीं करोगे, टाइम सेव करना है तो भी चलेगा। अब बात करते हैं Cool down की। तो Cool down क्या है? Cool down warm up का बरोबर अपोजिट मूवमेंट है। Warm up में हमने बॉडी को रेडी किया था exercise स्टार्ट करने के लिए। Cool down में क्या करेंगे, बॉडी को हम रिलैक्स करेंगे। आपके बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा है, टेम्परेचर बढ़ गया है, तो ये सारी चीज़ों को आपको रेगुलेट करना पड़ेगा, कंट्रोल करना पड़ेगा। आपने बहुत बार देखा भी होगा कि बहुत सारे लोग ट्रेडमिल पे भागते रहते हैं और सडनली उसको स्टॉप कर देते हैं और फ्लोर पे उतर जाते हैं। तो ऐसे लोगों को बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और ये प्रॉब्लम्स को आपको अगर अवॉइड करना है तो आपको Cool down करना ज़रूरी है। क्या बेनिफिट्स मिलते हैं Cool down के? तो पहला बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आपका हार्ट रेट जो है वो ड्यूरिंग वर्कआउट बढ़ा हुआ रहता है, राइट। तो वो हार्ट रेट को आपको रेगुलेट करना पड़ेगा, उस हार्ट रेट को रिकवर करना होगा और इसके लिए आपको कूल डाउन करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आपका ब्लड सर्कुलेशन बहुत फास्ट हुआ है ड्यूरिंग वर्कआउट, वो ब्लड सर्कुलेशन को रेगुलेट करने के लिए आपको कूल डाउन करना पड़ेगा। जैसे कि ट्रेडमिल पे अगर आप रनिंग कर रहे हो बहुत फास्ट और सडनली आपने बंद कर दिया, तो इस इस चीज़ में हुआ क्या कि आपके बॉडी का मैक्सिमम ब्लड फ्लो है वो आपके लोअर बॉडी में है और उसको आपने सडनली स्टॉप कर दिया और नीचे आ गए। इसमें आपके लोअर बॉडी में ब्लड क्लॉटिंग हो सकती है, आपको चक्कर आ सकता है, आपको हेडेक हो सकता है। तो अगर ये प्रॉब्लम्स को आपको अवॉइड करना है तो आपको कूल डाउन करना बहुत ज़रूरी है। साथ में आपका ब्लड प्रेशर जो है वो बहुत बढ़ा हुआ रहता है ड्यूरिंग वर्कआउट, उसको रेगुलेट करना पड़ेगा। अदरवाइज़ ये बार बार अगर आप करते रहोगे सडनली बंद और आप कूल डाउन नहीं कर रहे हो तो आपके फिर फ्यूचर में हो सकता है आपके ब्लड प्रेशर के प्रॉब्लम शुरू हो जाए। तो ये प्रॉब्लम आपको अवॉइड करना है तो आपको प्रॉपर कूल डाउन करना पड़ेगा। कई लोगों को मसल क्रैम्प्स आते हैं, ये भी एक रीज़न हो सकता है अगर आप कूल डाउन प्रॉपर नहीं कर रहे हो तो, क्योंकि आपका ब्लड सर्कुलेशन बहुत फास्ट था, आपने उसको रेगुलेट नहीं किया, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ था उसको आपने नीचे नहीं लेके आए, आपका टेम्परेचर बहुत बढ़ गया था उसको आपने रेगुलेट नहीं किया। तो ये सारी प्रॉब्लम्स की वजह से आपको मसल क्रैम्प्स का प्रॉब्लम भी फेस करना पड़ सकता है। तो आपको अगर ये सारे प्रॉब्लम्स को फेस नहीं करना है तो आपको कूल डाउन करना ज़रूरी है। अब कूल डाउन कब करोगे? मैंने बोला कि एक्टिविटी ख़त्म होने के बाद या फिर आपका एक्सरसाइज कंप्लीट होने के बाद आपको करना है कूल डाउन। किस तरह करोगे कूल डाउन? वेट ट्रेनिंग की पहले बात करते हैं। वेट ट्रेनिंग में किस तरह कूल डाउन करना है? वहाँ पे आपको वेट ट्रेनिंग खत्म होने के बाद स्टैटिक पैसिव स्ट्रेचेस करने होंगे। अब ये स्टैटिक पैसिव स्ट्रेचेस क्या है? जहाँ पे आप होल्ड करते हो। अगर आपको ये समझना है कि किस तरह करना है तो इसके बारे में भी मैंने वीडियो डिटेल्स में बना चुका हूँ, तो वो वीडियोस आप जाके देख सकते हो। वहाँ पे आपको पर्टिकुलर मसल को स्ट्रेच करना है तो उसके बारे में भी वीडियोस है, और आपको कंपाउंड स्ट्रेच करना है तो भी उसके बारे में मैंने वीडियोस बना के अपने चैनल में रख दिया हूँ, तो आप जाके वहाँ पे देखो और प्रॉपर स्ट्रेचिंग करो। कार्डियो में किस तरह आप कूल डाउन करोगे? जैसे कि मैंने बोला कि आप ट्रेडमिल कर रहे हो तो ट्रेडमिल करते हो तो आप धीरे धीरे स्पीड बढ़ाते हो, वैसे ही वर्कआउट खत्म होने के बाद, आपका कार्डियो ट्रेनिंग खत्म होने के बाद उसी स्पीड को आपको धीरे धीरे कम करना है। जैसे कि आपने 10-12 के स्पीड पे भागने के लिए आपने शुरुआत किया था दो से, दो चार छः आठ, ऐसे आप स्पीड बढ़ा के गए थे। वैसे ही आपका टाइम कंप्लीट हो गया कार्डियो ट्रेनिंग का, तो आपको कूल डाउन करने के लिए वापस आठ छः चार दो इस तरह आपको स्पीड को कम करते हुए नीचे आना पड़ेगा। उससे क्या होगा, आपका ब्लड सर्कुलेशन रेगुलेट हो जाएगा, टेम्परेचर का जो बढ़ा हुआ है वो रेगुलेट हो जाएगा, राइट। ब्लड क्लॉटिंग के प्रॉब्लम्स आपको फेस नहीं करने होंगे, आपको चक्कर नहीं आएगी, आपको हेडेक नहीं होगा, कभी कभार उल्टियाँ भी होती है कुछ लोगों को, तो ये सारे प्रॉब्लम्स अगर आपको नहीं चाहिए तो आप प्रॉपरली कूल डाउन करो। ओके, सो आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, comment करना, मैक्सिमम शेयर करना, ताकि आपके फ्रेंड्स लोगों को भी, आपके फैमिली में भी हेल्प मिल जाए। और अगर चैनल में नए हो तो ऐसे ही exercise साइंस के वीडियोज़ रेगुलर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। Thank you.